Environment के इशूज और उनका क्या हेल्थ इफेक्ट पड़ता है ह्यूमंस पे। बहुत से environment पॉल्यूटेंट्स होते हैं जो कि ह्यूमन की हेल्थ को प्रभावित करते हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड. इस चैप्टर में बहुत से अच्छे अच्छे एग्जाम्पल दिए हुए हैं और इंडिया के भी कई एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। सबसे पहले हम देखते हैं रेम। रेम का मतलब है Röntgen equivalent of man. Röntgen क्या होता है? आपने रेडियो एक्टिविटी के बारे में पढ़ा होगा, तो रेडियो एक्टिव इमिशन जो होता है उसकी डिफरेंट इंटेंसिटीज होती हैं। मान लीजिए रेडियो एक्टिविटी अगर जीरो है तो इंसान को उससे कोई खतरा नहीं है, वन है तब भी हो सकता है कि इंसान को कुछ खास खतरा ना हो और उसके हेल्थ पे कुछ खास इम्पैक्ट ना पड़े। दो से भी हो सकता है कुछ खास अंतर ना दिखे। तीन पे हो सकता है कि काफ़ी समय तक आदमी इसके एक्सपोजर में रहे, ऐसे रेडियो एक्टिविटी के संपर्क में रहने पे, तो इसके हेल्थ पे धीरे धीरे प्रभाव दिखने लगे। चार पे हो सकता है कि उसकी एजिंग फास्ट हो जाए। पाँच पे उसको हो सकता है कैंसर होने लगे। छः पे हो सकता है उसको बहुत ज़्यादा सीवियर बीमारियाँ होने लगे। आठ नौ पे क्या हो, इंस्टेंट डेड हो जाए पर्सन, उसके संपर्क में आते ही इंसान की मृत्यु हो जाए, ऐसा हो सकता है। हमने एग्जाम्पल में ये देखा, ठीक है। तो रॉन्टजन इक्विवेलेंट ऑफ मैन यही है कि कितनी यूनिट ऑफ रेडिएशन आदमी में क्या हेल्थ डिफेक्ट्स कॉज करती है, बायोलॉजिकल डैमेज किस लेवल का होता है। रेडियो एक्टिविटी से हमारे डिफरेंट टाइप के ऑर्गन्स फेलियर हो सकते हैं, डीएनए डैमेज हो सकता है। रेडियो एक्टिविटी का मतलब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं आयोनाइजिंग रेडिएशन की, ठीक है। आयोनाइजिंग रेडिएशन यानी वो रेडिएशन जो कि बॉन्ड्स को ब्रेक कर सकते हैं, तो डीएनए, प्रोटीन, इन सब में जो भी बॉन्ड होते हैं उनको ब्रेक कर सकते हैं ये रेडिएशन। तो डीएनए में अगर बॉन्ड्स को ब्रेक कर देंगे तो जीन में क्या हो जाएगा, म्यूटेशन हो जाएगा। अगर म्यूटेशन हो जाएगा तो जीन नॉन फंक्शनल हो सकती है, नॉन फंक्शनल हो गई तो पर्सन की वो जीन काम नहीं करेगी तो उसका मेटाबॉलिज्म प्रभावित हो जाएगा। और गलत जीन्स जो हैं जो कि सेल डिवीजन वगैरह के लिए जिम्मेदार हैं उनमें अगर म्यूटेशन हो जाएगा तो कैंसर हो सकता है। इस तरीके से रेडियो एक्टिव कंपाउंड जो है इंसान के लिए काफ़ी खतरनाक होते हैं। सबसे पहले देखते हैं आयोडीन 131। ये आयोडीन का रेडियो एक्टिव आइसोटोप है। ये कहाँ कहाँ से आता है? कई सोर्सेज से आ सकता है। एक तो न्यूक्लियर टेस्ट से आ सकता है, यहाँ पर लिखा है। उसके अलावा न्यूक्लियर रिएक्टर के जो वेस्ट होते हैं उनमें पाया जाता है। उसके अलावा ये पाया जाता है कीमोथेरेपी एक तरीके से रेडियोथेरेपी होती है, रेडियोथेरेपी कैंसर की, ठीक है, खासकर थायराइड ग्लैंड जो गले में होती है जिससे थायराइड हार्मोन निकलता है, उस वाले ग्लैंड में अगर कैंसर होता है तो उसके इलाज के लिए आयोडीन 131 इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सारे मेडिकल वेस्ट हो गए, न्यूक्लियर टेस्ट वगैरह से या न्यूक्लियर प्लांट के जो वेस्ट होते हैं उनमें अगर ये कंपाउंड पाया जा रहा है और ह्यूमन एनिमल इनके संपर्क में आ जाएंगे तो इससे उनको नुकसान होगा। कैटल अगर संपर्क में आ गया तो कैटल को तो नुकसान होगा ही, लेकिन साथ ही साथ ये कैटल के मिल्क में भी इंटर कर जाएगा और मीट में भी जाहिर सी बात इंटर कर जाएगा। अगर ह्यूमन जो है ऐसे कैटल का मिल्क या मीट खाता है तो उसको भी आयोडीन 131 लग जाएगा। आयोडीन 131 बहुत ज़्यादा समय, लंबे समय तक बना नहीं रहता है, एक हफ्ते दस दिन बना रहता है, लेकिन उस शॉर्ट स्पैन में अगर ह्यूमन संपर्क में आ जाता है इनके तो ह्यूमन को नुकसान हो सकता है। इसी तरीके से अगर आयोडीन 131 जहाँ पर है वहाँ पर कोई प्लांट ग्रो कर रहा है, आ, कोई प्लांट है, साग सब्जियाँ हैं, उनके ऊपर आयोडीन 131 गिर जाए और ह्यूमन कंज्यूम कर ले तो उसको भी खतरा हो जाएगा। तो इस तरीके से ह्यूमन डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली भी आयोडीन 131 के संपर्क में आ सकता है। और इंसान में ये थायराइड ग्लैंड जो होती है गले में होती है, जिससे थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है, उससे उसके फंक्शन को ये काफ़ी प्रभावित करता है। थायराइड ग्लैंड जो है जो हमारे बॉडी में डिफरेंट मिनरल्स के मेटाबॉलिज्म के बैलेंस को निर्धारित करती है। बोन डेंसिटी से लेके हमारे एनर्जी जनरेशन सबको थायराइड हार्मोन जो है प्रभाव, जो है थायराइड हार्मोन प्रभावित करता है और ग्रोथ को भी प्रभावित करता है, खासकर बच्चों में, ठीक है। तो अगर ये थायराइड ग्लैंड पे इम्पैक्ट पड़ जाएगा तो बच्चों को कुछ ज़्यादा ही नुकसान होगा क्योंकि उनका अभी ग्रोथ फेज चल रहा होता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा लेड। लेड जो है वो रेडियोएक्टिव कंपाउंड नहीं है, इनर्ट ही कंपाउंड है, लेकिन हमारे बॉडी में, हमारे बॉडी में कोई ऐसा सिस्टम नहीं पाया जाता है जो लेड को आसानी से एलिमिनेट कर सके। हमारा जो बॉडी है लेड को अच्छे तरीके से मेटाबोलाइज नहीं कर पाता है। तो लेड क्या है, हमारे डिफरेंट बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन में डिपॉजिट हो सकता है और अन्य कई कंपाउंड भी बना सकता है। तो जिससे क्या होता है कि हमारे डिफरेंट बॉडी के डिफरेंट टिश्यूज में, डिफरेंट ऑर्गन में इसकी लेड की टॉक्सिसिटी हो सकती है। टॉक्सिसिटी से वो जो भी टिश्यू है, जो भी ऑर्गन है, वो ख़राब हो सकता है। तो liver, kidney, muscles, bones, mental retardation हो जाना, फर्टिलिटी की प्रॉब्लम्स हो जाना, प्रेगनेंसी की दिक्कतें हो जाना, उसी हिसाब से ब्लड फॉर्मेशन, हीमोग्लोबिन जो होता है उसका फॉर्मेशन जो है वो भी प्रभावित हो जाता है, ठीक है। क्रॉनिक लेड पॉइजनिंग के बहुत टाइप के सिम्टम्स होते हैं? सबसे पहले हो जाता है उनमें गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रबल्स, यानी कि पेट की समस्याएं हो जाती हैं। तो मैंने बताया ये जो लेड है ना, यूनिवर्सल इसे टॉक्सिसिटी रखता है, वो किसी भी टिश्यू में जाएगा तो उसको नुकसान पहुंचाएगा, और अगर इंसान उसको खा रहा है तो पेट में जाहिर सी बात है जाएगा तो उसको पेट की दिक्कतें हो जाएंगी। फिर न्यूरोमस्कुलर डिफेक्ट्स हो जाएंगे, नर्व्स का और मसल्स का डीजनरेशन हो जाता है, जिससे नर्व इंद्रियां जो हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं और मसल्स भी कमज़ोर हो जाती हैं, जिसको हम लेड पल्सी कहते हैं, वीकनेस हो जाती है। ठीक है, मसल के मेटाबॉलिज्म कमज़ोर हो जाती है, मसल एट्रोफी हो जाती है, नहीं मसल डेड करने लगती है। फिर पैरालिसिस भी हो सकती है, लकवा भी मार सकता है। इसी तरीके से अगर हमारा जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है वो प्रभावित हो जाए तो क्या होगा? सेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या होता है देखते हैं। हमारे बॉडी में दो टाइप के नर्वस सिस्टम होते हैं, एक तो होता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, जिसको हम सेंट्रल नर्वस सिस्टम कहते हैं। उसके बाद इन सब से इस तरीके से नर्व्स जाती हैं और हमारे डिफरेंट बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स को कनेक्ट करती हैं, तो उन सारे को हम मिला के हम कहते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। सेंट्रल में हो गया ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। तो स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन को अगर ये प्रभावित करेगा तो उसको हम कहेंगे सेंट्रल नर्वस सिस्टम के इफेक्ट्स। ठीक है, सी एन एस सिंड्रोम भी इसको कहते हैं। इसमें बहुत टाइप के डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, डिलीरियम हो सकता है, कन्फ्यूजन आदमी फील कर सकता है, उसको झटके लग सकते हैं, कोमा और डेथ भी हो सकती है। काफ़ी खतरनाक कंडीशन होती है। मरकरी, मरकरी जो है बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है। यूजुअली जो जितने भी एलिमेंट्स पाए जाते हैं, नॉन रेडियो एक्टिव की मैं बात कर रहा हूँ, तो नॉन रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स में मरकरी सबसे ज़्यादा खतरनाक माना जाता है। ठीक है, मरकरी जो है बहुत तरीके से पाया जा सकता है नेचर में, वो खुद सॉइल में पाया जाता है, डिफरेंट टाइप के ओर्स में पाया जाता है। हमने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा है कि वो वॉल्केनो के इरप्शन से निकल सकता है, माइनिंग के थ्रू निकल सकता है, गोल्ड की माइनिंग, आयरन की माइनिंग, सिल्वर की माइनिंग, इन सब में मरकरी पाया जाता है। उसी तरीके से दांत में जो छेद हो जाते हैं लोगों के, उनमें फिलिंग की जाती है, फिलर्स, तो वो मरकरी एमलगम यूज करते हैं, तो वहाँ से भी टॉक्सिसिटी हो सकती है। उसके अलावा मरकरी जो है बहुत सारे पेंट्स में इस्तेमाल होता रहा है, उसके अलावा ट्यूबलाइट्स और सी एफ एल्स में इस्तेमाल होता रहा है। तो मरकरी जो है बहुत ज़्यादा खतरनाक है। मरकरी जो है environment में रिलीज हो सकता है, मरकरी के वेपर्स environment में पाए जाते हैं। मिथाइल मरकरी के वेपर जो है काफ़ी टॉक्सिक होते हैं। मिथाइल मरकरी आमतौर पे वाटर बॉडीज में पाया जाता है। मान लीजिए मरकरी जो है, सिंबल इसका एच जी है, ये वाटर बॉडी में रिलीज हो गया, किसी इंडस्ट्री ने रिलीज कर दिया, सॉइल से रिलीज हो गया, या किसी जियोलॉजिकल प्रोसेस से वाटर बॉडी में रिलीज हो गया, तो क्या होगा, मरकरी जो है पहले तो हो सकता है इनिशियल इस तरीके से एलिमेंटल फॉर्म में हो, या हो सकता है ऑक्साइड के फॉर्म में हो, यानी कि उसमें कोई बड़े मिथाइल ग्रुप नहीं लगे हैं, तो इसको इनटेक करेगा सबसे पहले तो कुछ बैक्टीरिया इसको इनटेक करेंगे, बैक्टीरिया इसको कन्वर्ट कर देंगे मिथाइल मरकरी में। ठीक है, मिथाइल मरकरी जो है बैक्टीरिया में है, बैक्टीरिया को खा लेगा कौन, कुछ प्लैंकटन्स खा लेंगे, छोटे प्लैंकटन्स खा लेंगे, फिर प्लैंकटन्स को खा लेंगी कुछ फिशेज, अब इन छोटी फिशेज को बिग फिशेज खा लेंगे, बिग फिशेज खा लेंगे और बिग फिशेज को कौन खाएंगे, ह्यूमंस खा लेंगे। तो इस तरीके से ह्यूमन के बॉडी में ढेर सारा मिथाइल मरकरी जो है वो पहुंच जाएगा। मरकरी जो है वो डिपॉजिट होता जाता है, एलिमिनेट बॉडी में नहीं होता है, फैट सॉल्युबल होता है। तो यहाँ पे हम फिनोमेना बायो एक्यूमुलेशन और बायो मैग्निफिकेशन दोनों का फिनोमेना हम देख सकते हैं। तो इस तरीके से ह्यूमन में काफ़ी बड़े पैमाने में पहुंच जाता है ये। और मरकरी से क्या होता है, हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था minamata disease. अब आ जाएगा फ्लोरीन। फ्लोरीन जो है अंडरग्राउंड वाटर में बहुत जगह पे पाया जाता है, इंडिया में बहुत से रीजन में पाया जाता है। जो बीमारी होती है फ्लोरीन से उसको हम जनरली कहते हैं फ्लोरोसिस। फ्लोरोसिस वाटर के अलावा एयर और सॉइल से भी ह्यूमन को हो सकता है, फ्लोरोसिस हो सकती है सॉइल और एयर से भी। लेकिन सबसे ज़्यादा जो कॉमनली देखा गया है तो ड्रिंकिंग वाटर के थ्रू ही ह्यूमंस को होता है। जिन वाटर्स में हाई फ्लोराइड कंटेंट होता है उनसे ह्यूमन को फ्लोराइड लग जाता है बड़ी मात्रा में। हल्के अमाउंट में फ्लोराइड जो है वो अच्छा माना जाता है, हल्के अमाउंट में वो हमारे बोन्स को और टीथ को मजबूत भी करता है। हमारे टूथपेस्ट में फ्लोराइड जो है वो पाया जाता है, लेकिन जब ज़्यादा अमाउंट में हो जाता है तो हमारे बोन्स को कुछ ज़्यादा ही वो स्टिफ कर देता है, ज़्यादा ही कठोर बना देता है। ज़्यादा जब कठोर हो जाएगा तो बोन में जो फ्लेक्सिबिलिटी है, जॉइंट की मूवेबिलिटी है, वो ख़त्म हो जाएगी। वो ख़त्म हो जाएगी तो उससे बहुत से डिफेक्ट्स हो जाएंगे, मूवमेंट बाधित हो जाएगी, हम्प बैक यानी कुबड़ निकल जाएगा, दांत जो है फ्लोराइड वाले, फ्लोरोसिस वाले दांत हो जाएंगे जिसमें डेंटल डिके बहुत ही तेज़ी से हो जाता है, नॉक नी सिंड्रोम हो जाता है, नी एक टाइप से बेंट कर जाती है। आप अगर इंटरनेट पे जाएं इसका फ़ोटो देख सकते हैं आप, डेंटल फ्लोरोसिस और नॉक नी का। फिर अगर कैटल्स में लग जाए, पशुओं में लग जाए तो उनमें स्ट्रेनिंग हो जाती है, उनके दांत जो हैं वो धब्बेदार हो जाते हैं, मॉटलिंग यानी धब्बे बनना, एब्रेशन हो जाता है, घिस जाते हैं उनके दांत। उसके अलावा लगड़ाने लगते हैं, उनके मिल्क प्रोडक्शन भी कम हो जाती है। नेक्स्ट आ जाता है डीडीटी। डीडीटी जो है वो टॉक्सिक पेस्टिसाइड है जो कि अब बैन है लगभग। एक ज़माने में डीडीटी जो है वो इस्तेमाल किया जाता था, दलदली इलाकों या कहीं भी पानी लग रहा हो वहाँ पे डीडीटी का छिड़काव किया जाता था मॉस्किटो कंट्रोल के लिए। डीडीटी जो है वो एक तरीके से हमारे बॉडी में डिपॉजिट होता है और हमारे डिफरेंट सेक्स हार्मोन्स को बाधित करता है काम करने से। तो मेल्स में ये हो जाएगा टेस्टोस्टेरोन और फीमेल में एस्ट्रोजन हार्मोन को ये बाधित करता है। इससे क्या होगा कि डिफरेंट टाइप के ग्रोथ डिफेक्ट्स जो हैं वो देखने को मिलेंगे, फर्टिलिटी इशूज भी देखने को मिलेंगे। उसके अलावा जो मेंटल इशूज वगैरह होते हैं वो तो अलग बात है। इनकी वजह से, डीडीटी की वजह से बहुत से स्पीसीज को, खासकर बर्ड्स की स्पीसीज को खतरा हो गया है। हम ये जानते हैं कि कुछ प्रीडेटरी बर्ड जो होती हैं वो क्या होती हैं, फूड चेन में सबसे हाई पाए, हायर लेवल पाई जाती हैं। कुछ तो पहले मान लीजिए फसल है, फसल पे कोई इंसेक्ट लगता है, ठीक है, और डीडीटी फसल पे पड़ा हुआ है, इंसेक्ट ने फसल पे खाया और इसको वन यूनिट मिल गया, इसको, इस इंसेक्ट को खाया किसी अन्य छोटे दूसरे इंसेक्ट ने खा लिया, जो इससे बड़ा साइज का इंसेक्ट है इसने खा लिया, इसमें जो है बढ़ते बढ़ते टेन यूनिट हो गया क्योंकि इसने टेन खाए होंगे। फिर फाइनल जो एकदम से सुपीरियर प्रेडेटर है, टॉप का प्रेडेटर है, वो है कोई बर्ड, जैसे हाक हो गई, हाक ने खा लिया ऐसे किसी टेन इंसेक्ट्स को और इसमें क्या हो जाएगा, हंड्रेड यूनिट ऑफ डीडीटी पहुंच जाएगा। तो बायो मैग्निफिकेशन हो जा रहा है वहाँ पर डीडीटी का। इससे जो प्रेडेटरी बर्ड्स हैं उनको काफ़ी नुकसान है, जैसे फिश हॉक, फिर फिडलर क्रैब्स जो हैं, उसके अलावा बहुत से बर्ड जो हैं वो डायरेक्टली डीडीटी से ससेप्टेबल इसलिए भी होती हैं कि क्यों डी, क्योंकि जो डीडीटी है वो उनके एग सेल फॉर्मेशन को बाधित करता है। जो अंडे के ऊपर का सेल होता है, खोल होता है सफ़ेद वाला या ब्राउन वाला जिसमें कैल्शियम होता है, उसको ये कमज़ोर बना देता है। क्योंकि हमने यही देखा कि ये जो सेक्स हार्मोन है, जिनको स्टेरॉइड ग्रुप के हार्मोन्स में भी कह सकते हैं, तो स्टेरॉइड हार्मोन को बाधित करता है, तो जिससे एग सेल जो है कमज़ोर हो जाता है। नेक्स्ट आ जाएगा लेड। लेड का बहुत जगह इंडिया में इस्तेमाल होता है अभी भी, जो कि बहुत गलत है। लेड पेंट्स में लगभग पूरे डेवलप्ड कंट्रीज़ ने बैन कर रखा है, लेकिन इंडिया में अभी भी चल रहा है। लेड जो है हमने उसके दुष्परिणाम देख लिए। अगर वो पेंट में मौजूद है तो क्या होगा, खिड़कियों में, दीवारों में पेंट लगा हुआ है, समय के साथ पेंट जो है वो ड्राई हो जाता है और पाउडर फॉर्म में एरोसोलाइज्ड होके हवा में वो पहुंच जाता है और वो ह्यूमन जो हैं उनको सूंघते रहते हैं और उनके बॉडी में लेड पहुंच जाता है। ठीक है, human body is not design to process lead. मैंने आपको पहले भी बताया, आप इस न्यूज में देखिए कि over thirty one percent of paints have alarming levels of lead study. India की बात है ये, इंडिया में thirty one percent of household में जो भी पेंट लगे थे उन्होंने देखा कि बहुत ज़्यादा, बहुत ही खतरनाक कंसंट्रेशन में लेड मौजूद है, टेन थाउजेंड पी पी एम के लेवल पे। और इंडिया में जो बीस स्टैंडर्ड है उन्होंने नाइन्टी पी पी एम ही अलाउ कर रखा है, लेकिन इंडिया में इस लेवल में भी मौजूद हैं। और इंडिया के लगभग हर ब्रांड और बहुत से टाइप के पेंट्स में ये मौजूद है। इंडिया में दीवालों, वाल पेंट्स के अलावा अलावा जो भी वुड के पेंट्स होते हैं, इवन जो क्लाथ प्रिंटिंग होती है उनमें भी कई बार लेड पेंट इस्तेमाल किया जाता है। कप या मग्स जो होते हैं जिनमें चाय पीते हैं लोग, उन कप्स पे जो पेंट होते हैं उनमें भी बहुत बार लेड इस्तेमाल होता है। तो इंसान जो है डायरेक्टली लेड जो है कप से भी ले लेता है कई बार। तो ये हो गया सोर्सेज। नेक्स्ट आ जाएगा ट्रांस फैट। ट्रांस फैट क्या होती है? फैट तो आप जानते हैं जो कि ऑयल वगैरह, घी वगैरह फैट्स होती हैं, लेकिन वो यूजुअली सिस फैट्स होती हैं, यानी कि ऐसी फैट का संरचना होता है जिसको ह्यूमन बॉडी जो है आसानी से मेटाबोलाइज कर सकता है, अपने बॉडी में उसका इस्तेमाल कर सकता है, एनर्जी प्रोड्यूस कर सकता है और आसानी से स्टोर कर सकता है एनर्जी को अपने बॉडी में फैट्स के थ्रू, सिस फैट्स के थ्रू, सिस फैट। लेकिन उसी का अपोजिट एक दूसरे टाइप का स्ट्रक्चर वाली फैट होती है जिसको कहते हैं ट्रांस फैट। ट्रांस फैट में क्या होता है, हमारे बॉडी उसको मेटाबोलाइज नहीं कर सकती है और हमारे बॉडी में ट्रांस फैट जब मेटाबोलाइज नहीं होगा तो वो बॉडी में डिपॉजिट होगा। और कहाँ कहाँ डिपॉजिट होगा, डिफरेंट इंटरनल ऑर्गन्स में डिपॉजिट होगा, जैसे पैंक्रियाज में डिपॉजिट होगा। देखते हैं कहाँ कहाँ डिपॉजिट होगा। पैंक्रियाज में डिपॉजिट हो गया। पैंक्रियाज से क्या निकलता है, इंसुलिन निकलता है। इंसुलिन अगर पैंक्रियाज में ज़्यादा फैट डिपॉजिट हो जाएगी तो सही से इंसुलिन नहीं निकलेगा तो इंसान को डायबिटीज हो जाएगा। इसी तरीके से हार्ट जो होता है, हार्ट में बहुत सी आर्टरीज होती हैं जिनको हम कहते हैं coronary arteries. Coronary arteries heart को क्या पहुंचाती हैं, ब्लड पहुंचाती हैं। अगर हार्ट को ही सही से ब्लड नहीं मिलेगा तो हार्ट की मसल्स जो हैं डेड कर जाएंगी और इसी को हम कहते हैं हार्ट अटैक यूजुअली, ठीक है, मायोकार्डियल इन्फेक्शन, ठीक है। तो ये जो आर्टरीज हैं वो कैसे ब्लॉक होती हैं, उनमें बहुत टाइप की फैट्स डिपॉजिट हो जाती हैं। यूजुअली देखा जाता था सैचुरेटेड फैट्स जो हैं डिपॉजिट होती हैं, लेकिन मॉडर्न रिसर्च ये कहता है सैचुरेटेड फैट्स उतना भी डिपॉजिट नहीं होती है, लेकिन ट्रांस फैट्स जो हैं ज़्यादा डिपॉजिट होती हैं। तो कोरोनरी आर्टरीज में ट्रांस फैट जो है डिपॉजिट हो जाती हैं और इसको क्या कर देती हैं, ब्लॉक। ब्लॉक हो जाएगा, हार्ट अच्छे से ब्लड नहीं पाएगा, ब्लड में ऑक्सीजन होती है, ऑक्सीजन नहीं पाएंगे मसल्स हार्ट की तो वो डेड कर जाएंगी, डेड कर जाएंगी तो इसी को हम कहेंगे हार्ट अटैक, ठीक है। ये हो गया हार्ट डिजीज़ और डायबिटीज़ का। उसी तरीके से कैंसर भी कॉज कर सकता है। ट्रांस फैट जो है डिफरेंट टाइप के फ्री रेडिकल जनरेशन में और डीएनए को डैमेज कराने वाले कंपाउंड के जनरेशन में डायरेक्टली इनडायरेक्टली भूमिका निभाते हैं। तो इससे क्या होगा कि जब वो कंपाउंड जो कि हमारे डीएनए को डैमेज कर सकते हैं, डीएनए को डैमेज करने से कई बार कैंसर भी हो सकता है। तो इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा ये नुकसानदेह है और ट्रांसफैट के खिलाफ जो है fssai ने काफ़ी बड़ा अभियान भी चला रखा है। ट्रांसफैट आती कहाँ से है एक्चुअल में? ट्रांसफैट जो है नेचर में पाई जाती है, ट्रांसफैट एनिमल फैट्स में पाई जाती है, मिल्क में पाई जाती है और कई जगहों पर पाई जाती है। लेकिन कई बार हम क्या करते हैं, वेजिटेबल जो फैट होती है, वनस्पति तेल, उसको हम हाइड्रोजिनेटेड करते हैं। आपने देखा होगा जो डालडा आता था जिसको वनस्पति घी कहते थे, तो वेजिटेबल ऑयल जो है क्या होता है, लिक्विड होता है। लिक्विड है तो उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए बॉटल्स चाहिए, बीच में स्पिल हो सकता है, बॉटल ब्रेक हो सकती है, यानी कि ट्रांसपोर्ट करना बहुत अच्छा नहीं है। और सारे वेजिटेबल ऑयल जो हैं खाने में अच्छा टेस्ट नहीं रखते हैं। तो फिर क्या होता था कि कुछ जो महंगे वाले वेजिटेबल ऑयल थे जैसे सोयाबीन, सनफ्लावर, ये तो महंगे दामों में बच जाते थे, लेकिन बहुत से वेजिटेबल ऑयल जो हैं वो पड़े रह जाते थे और उनको कोई नहीं खरीदता था क्योंकि उनका टेस्ट ख़राब होता था। ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट की समस्या दूर करने के लिए और दूसरा जो टेस्ट में अच्छे नहीं हैं वो वाले वेजिटेबल ऑयल, उनको अच्छे टेस्ट में बनाने के लिए उनको हाइड्रोजिनेट किया जाता है। उनको क्या किया जाता है, एक कन्वेयर बेल्ट से गुजारा जाता है, कुछ खास टाइप के निकल वगैरह के उसमें क्या बोलते हैं मेटल के छीलन भी डाल दी जाती हैं, और फिर क्या किया जाता है, हाइड्रोजन गैस के संपर्क में लाया जाता है हीट करके, जिससे वो हाइड्रोजनेटेड हो जाती हैं, उनके जो बॉन्ड्स हैं सेचुरेट हो जाते हैं और वो लिक्विड से सॉलिड में तब्दील हो जाती हैं। तो अनसैचुरेटेड फैट से सैचुरेटेड फैट में तब्दील हो जाती हैं ऐसी फैट। अगर वो ऐसा हो जाती हैं तो वो सॉलिड हो जाती हैं। अनसैचुरेटेड फैट यूजुअली हमारे लिए अच्छा माना जाता है, सैचुरेटेड फैट हमारे लिए अच्छा नहीं माना जाता है। लेकिन सैचुरेटेड फैट जो है रिसेंट के रिसर्च में देखा गया है कि उतनी भी ज़्यादा खतरनाक नहीं होती हैं, लेकिन हाइड्रोजनेशन से क्या होता है, ट्रांस फैट भी जनरेट हो जाती है। तो मान लीजिए जो डालडा है उसमें कुछ मात्रा में ट्रांस फैट भी बाय प्रोडक्ट जनरेट हो जाता है, और ये ट्रांस फैट जो है ये काफ़ी हमारे लिए नुकसानदेह होता है। आप अगर देखें तो जो फ्रेश ऑयल होते हैं, जैसे कोई भी refined sunflower oil, refined soybean oil, इनमें ट्रांस फैट ज़ीरो होता है। लेकिन वहीं आप देखें जो भी डालडा वगैरह होते हैं उनमें ट्रांसफैट का अमाउंट कुछ न कुछ लिखा होता है। एनिमल ओरिजिन के फैट जैसे घी वगैरह में, मार्जरीन में ट्रांसफैट होती है। उसके अलावा अब आप चॉकलेट वगैरह देखें तो उनमें भी ट्रांसफैट होती है, क्योंकि उनमें मिल्क सॉलिड्स वगैरह यूज होते हैं जिनमें ट्रांसफैट पाई जाती है। नेक्स्ट आ जाएगा high caffeine in energy drink. Caffeine क्या है? कैफीन एक टाइप का अल्कलॉइड कंपाउंड है जो कि नर्व स्टिमुलेंट होता है, यानी कि हमारे नर्व्स को उत्तेजित करता है। अगर इंसान टायर्ड फील कर रहा है, अगर वो कैफीन ले ले तो वो एनर्जेटिक महसूस करेगा, स्टिमुलेंट होता है। ठीक है, कैफीन चाय कॉफ़ी इन सब चीज़ों में पाया जाता है और एक ख़ास डोज तक कैफीन जो है हमारे लिए सेफ़ है और ठीक माना जाता है, लेकिन अगर उससे ज़्यादा अमाउंट में कैफीन हो तो वो अच्छा नहीं है। ठीक है, अब टी कॉफ़ी में थोड़ी ही मात्रा में कैफीन होता है, टी में काफ़ी कम होता है, कॉफ़ी में उससे ज़्यादा होता है। लेकिन क्या हुआ कि कंपनीज ने एनर्जी ड्रिंक्स बनाना स्टार्ट कर दिया, उसमें ढेर सारे मात्रा में वो कैफीन डालने लगे स्टिमुलेंट नेचर के लिए। शुगर तो डालते ही हैं, साथ साथ कैफीन भी ज़्यादा मात्रा में वो डालने लगे। रेड बुल वगैरह की मैं बात कर रहा हूँ, तो ज़्यादा मात्रा में कैफीन होगा तो वो हमारे लिए काफ़ी नुकसान हो सकता है। हाइपरटेंशन यानी कि बीपी बढ़ना, ये सब समस्याएँ काज कर सकते हैं। अनिद्रा वगैरह, डिहाइड्रेशन, ये सब तो अलग ही चीज़ें हैं। ठीक है, सबसे पहले कैफीन ड्रिंक का जिक्र होता है proprietary foods in prevention of food adulteration act of 1954 में इसका जिक्र होता है। और उसके बाद जो ये एक्ट था बाद में अमेंड किया गया 2009 में, और उसमें मात्रा जो है कैफीन की मैक्सिमम मात्रा रख दी गई 145 ppm ही ड्रिंक्स में हो सकती हैं। ठीक है, अब 2010 में जो रेड बुल कंपनी थी, इन्होंने कोई अपना काउंटर आर्गूमेंट वगैरह दिया होगा और ये वाले अमेंडमेंट को इन्होंने इनवैलिडेट करार दे दिया था उस समय। लेकिन बाद में क्या हुआ कि food safety and standard authority of India ने आई और उन्होंने कुछ नए रेगुलेशन बनाए। चूँकि बुक ओल्ड है तो हम नया रेगुलेशन देख लेते हैं। नया रेगुलेशन भी कोई बहुत नया नहीं है, 2016 का है एक्चुअल में। उस समय उन्होंने कहा था कि यूएस जैसे डेवलप कंट्री में कैफीनेटेड ड्रिंक्स का कोई भी रेगुलेशन नहीं है, लेकिन कैफीन के बहुत से दुष्परिणाम हो सकते हैं ज़्यादा डोज के, इसलिए हम नए रूल बनाते हैं। अगर किसी भी कैफीनेटेड ड्रिंक में 145 एम जी से ज़्यादा मात्रा है कैफीन की तो उसको हम कहेंगे कैफीनेटेड बेवरेज। लेकिन किसी भी ड्रिंक में, कैफीनेटेड ड्रिंक में भी 320 एम जी पर लीटर से ज़्यादा कैफीन की मात्रा नहीं हो सकती। ये पहले की लिमिट थी, इस लिमिट को उन्होंने घटा के 300 एम जी पर लीटर कर दिया। इसका मतलब अगर कोई भी ड्रिंक है उसमें 145 एम जी पर लीटर कैफीन है या उससे ज़्यादा है तो कहेंगे उस पर लिखना होगा कैफीनेटेड बेवरेज, और किसी भी हद में 300 एम जी से ज़्यादा उसमें कैफीन हो ही नहीं सकती है। और इन्होंने यहाँ पर कुछ दिया हुआ है, जैसे कॉफ़ी 250 एम एल कॉफ़ी में करीब इतना कैफीन होता है, टी में इससे भी कम होता है, 60 एम जी होता है। हमने ये देख लिया। नेक्स्ट आ जाएगा pesticide in human blood. Human जो है इस समय काफ़ी ज़्यादा पेस्टिसाइड यूज कर रहा है। इंडिया में बहुत ही अनरेगुलेटेड तरीके से पेस्टिसाइड यूज होता है। एक सर्वे ने पता किया था कि fifty different, fifteen different pesticide in twenty blood samples tested from four villages in Punjab. Punjab के 4 विलेजेस में उन्होंने 20 ब्लड सैंपल लिए और 20 ब्लड सैंपल में उन्हें 15 डिफरेंट टाइप के पेस्टिसाइड्स मिले थे। अब पेस्टिसाइड की टॉक्सिसिटी कैसे चेक होती है? पेस्टिसाइड की टॉक्सिसिटी चेक करने का जो तरीका है वो तरीका होता है L D fifty. L D fifty method क्या है देखते हैं। ये किया जाता है माइस, रैट, रैबिट, डॉग्स में। ये टेस्ट एनिमल्स हमारे लैब एनिमल्स हैं। मान लीजिए कि ढेर सारे हमने रैट्स ले लिए, एक ग्रुप को, एक एक ग्रुप में दस दस रैट्स हैं और एक ग्रुप जो है उसमें हमने जीरो पेस्टिसाइड दिया, तो क्या होगा, उस पेस्टिसाइड से कोई नहीं मरेगा, सारे के सारे टेन आउट ऑफ टेन जो है रैट्स जो हैं वो ज़िंदा रहेंगे। फिर एक में हम क्या करेंगे, 1 यूनिट दे देंगे पेस्टिसाइड का, हो सकता है इसमें भी कोई ना मरे, 10 ज़िंदा बच जाएँ। फिर एक में हम 2 कर देंगे तो हो सकता है इसमें 2 मर जाएँ तो इसमें 8 ज़िंदा बचेंगे। फिर ये हो जाएगा इसी तरीके से 3, तो इसमें क्या हो जाएंगे, 6 ज़िंदा बचेंगे। फिर किसी में हम बढ़ा के पेस्टिसाइड का अमाउंट 4 कर देंगे तो इसमें हो सकता है 5 ज़िंदा बचें। उसके बाद इसी तरीके से बढ़ाते हम जाएंगे फाइव यूनिट कर देंगे तो हो सकता है तीन ही ज़िंदा बचें। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बढ़ा के छः कर देंगे तो छः पे हो सकता है सारे मर जाए, कोई भी ज़िंदा ना बचे। तो ये यहाँ पे टोटल लीथैलिटी हो जा रही है, सारे के सारे मर जाने, टोटली लीथल हो जा रही है। लेकिन चार यूनिट पे उसमें फिफ्टी परसेंट डेथ हो रही थी, पाँच बच जा रहे थे। तो इसी को हम कहते हैं एल डी फिफ्टी। वह डोज किसी भी कंपाउंड की जिसपे सैंपल पॉपुलेशन के फिफ्टी परसेंट जो इंडिविजुअल्स हैं उनकी मृत्यु हो जाती है, तो उसको हम एल डी फिफ्टी कहते हैं। तो एल डी फिफ्टी किसी कंपाउंड का ज़्यादा होगा तो वो ज़्यादा टॉक्सिक होगी या कम टॉक्सिक होगी? यानी कि हम देखें अगर इसको इस तरीके से, एक पेस्टिसाइड नंबर वन है जिसका एल डी फिफ्टी है, कितना है इसका, इसका एल डी फिफ्टी मान लीजिए फाइव है, और दूसरा पेस्टिसाइड है नंबर टू, इसका एल डी फिफ्टी है टू, तो इनमें ज़्यादा कौन खतरनाक है? जाहिर सी बात है ये सेकंड वाला खतरनाक है। क्यों? क्योंकि इसका सिर्फ दो ही यूनिट देने पे पचास परसेंट लोग मर जा रहे हैं, इसका पाँच यूनिट लग रहा है तब जाके पचास मर रहे हैं। तो जितना कम उतना ज़्यादा toxic. The lower the L D fifty the more acute toxic the pesticide. अब मोनोक्रोटॉफ्स का एग्जाम्पल लिया जाता है। डीडीटी तो इंडिया में बैन हो गया, लेकिन मोनोक्रोटॉफ्स जो हैं ऑर्गेनोफॉस्फेट टाइप के पेस्टिसाइड्स होते हैं, ये बहुत ही खतरनाक होते हैं। डीडीटी से या तो कई इनके एग्जाम्पल्स हैं जो कि डीडीटी के बराबर हैं खतरे में, या कुछ जो हैं इवन डीडीसी भी, डीडीटी से भी ज़्यादा खतरनाक है। इंडिया में बहुत से ऐसे केसेस देखे गए हैं, मिड डे मील वगैरह से खाने से बच्चों की मृत्यु हो गई थी। दो हज़ार केस में बिहार का केस था, वहाँ पर देखा गया था कि पेंट के नहीं सॉरी पेस्टिसाइड के कंटेनर्स में खाने बनाए जा रहे थे। पेस्टिसाइड ख़त्म हो गया तो उन्होंने कंटेनर धुल दिया और उसमें वो लोग खाना बना रहे थे, उसमें खाने में पेस्टिसाइड इंटर कर गया और बच्चों की मृत्यु हो गई थी। इनिशियल में कई बार ऐसा न्यूज़ में हमने देखा होगा कि कहते हैं कि खाने में छिपकली गिर गई जिससे लोगों की मृत्यु हो गई, लेकिन बाद में ऐसे अधिकतर में यही रिपोर्ट बाद में आती है कि पेस्टिसाइड कहीं ना कहीं इंटर कर गया था फूड में, उसकी वजह से मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट आ जाएगा इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन की वजह से कौन कौन सी डिजीजेज होती हैं। minamata disease जिस जो कि मरकरी से होता है। मरकरी का जो फॉर्म है मिथाइल मरकरी जो यूजुअली वाटर में पाया जाता है, ये काफ़ी टॉक्सिक होता है ह्यूमंस के लिए, और इसी से ही मेनली minamata disease होती थी। मिनामाटा सिटी जो है वो कहाँ है? जापान में है। जापान में चिस्सो कारपोरेशन नाम की एक केमिकल फैक्ट्री थी जो कि वहाँ की वाटर बॉडी में बहुत ज़्यादा मरकरी जो है फ्लश कर रही थी बार बार, और लोग वहाँ की फिशेज को खा रहे थे, पानी पी रहे थे, तो जिससे लोगों को मरकरी पॉइजनिंग हो गई। ये काफ़ी खतरनाक है। मरकरी पॉइजनिंग से हो जाता है उनको अटैक्सिया यानी मोशन प्रॉब्लम हो जाती है, नंबनेस इन हैंड्स हो जाती है, फीट्स में नंबनेस सुन्नता आ जाती है, मसल वीकनेस हो जाती है, फील्ड विजन जो हो जाती है नैरो हो जाती है। ह्यूमन इतना देख सकता है तो उसकी फील्ड विजन अगर नैरो हो जाएगी तो इतना ही देख पाएगा। इसको हियरिंग एंड स्पीच में प्रॉब्लम हो जाएंगी, पागलपन हो जाएगा, लकवा मार जाएगा, कोमा हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। और इवन जो भ्रूण डेवलप हो रहा होगा, वुम्ब में जो फीटस डेवलप हो रहा होगा उसको भी नुकसान हो जाएगा। टॉक्सिसिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा सेल्फिश एक टाइप का सी फूड होता है और फिशेज इनमें काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिसिटी होता है। हमने एग्जांपल में देखा कैसे बायो एक्यूमुलेशन बायो मैग्निफिकेशन हो रहा था, उससे हम समझ सकते हैं कि सेल्फिश और फिश से कैसे पॉइजनिंग होगी। नेक्स्ट आ जाएगा योकाइची आस्थमा। योकाइची भी जापान में है और ये केस 1960 से उन्नीस सौ बहत्तर के बीच में आए थे। क्या होता था कि वहाँ पे पेट्रोलियम और क्रूड ऑयल की बर्निंग से environment में ढेर सारा सल्फर डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा था, जिससे स्मॉग क्रिएट हो रहा था। स्मॉग से बहुत ज़्यादा सांस की दिक्कतें हो सकती हैं, जैसे C O P D, chronic obstructive pulmonary disease, यानी कि लंबे समय तक लंग्स में इन्फ्लेमेशन और डिग्रेडेशन से होने वाली बीमारी जिससे लंग की इफिशियंसी कम हो जाती है, वो होती है C O P D, chronic obstructive pulmonary disease. Delhi में भी इसके केसेज बढ़ते गए हैं, दिल्ली के एयर पोल्यूशन और स्मॉग की कंडीशन की वजह से। और इसके दो पार्ट हो सकते हैं, सी ओ पी डी में दो पार्ट हो सकते हैं, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस जिसमें लंग की जो अंदर, अ, मेम्ब्रेन्स होती हैं उनमें क्या होता है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है म्यूकस मेम्ब्रेन्स में, और पल्मोनरी इन्फिजेमा जिनमें लंग के टिश्यू जो है डैमेज हो जाते हैं। उसी तरीके से ब्रोंकियल आस्थमा भी हो जाता है, दमे की समस्या। नेक्स्ट आ जाएगा itai itai disease. Itai itai का मतलब होता है आउच आउच आउच। जब चोट लगती है तो लोग आउच कहते हैं, तो वही चीज़ है। तो इसमें क्या है, आउच आउच लोग क्यों कहते हैं, क्योंकि उनको पेन होता है इसलिए वो आउच आउच कहते हैं। ठीक, ये Toyama prefecture of Japan, Toyama prefecture of Japan में देखा गया था। ये होता है कैडमियम की पॉइजनिंग से, जिससे बोन्स सॉफ्ट हो जाती हैं और किडनी का फेलियर हो जाता है। बोन सॉफ्ट हो जाती हैं, बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन रहता है। कैडमियम जो है वो रिवर्स में रिलीज हो रहा था माइनिंग के द्वारा। कुछ कंपनी जो है माउंटेन्स में माइनिंग कर रही थी, जिससे ढेर सारा कैडमियम रिलीज हो जा रहा था, जिससे होता है कैडमियम टॉक्सिसिटी। कई बार कैडमियम पेंट्स इस्तेमाल होते हैं लेदर इंडस्ट्री में, वो इंडस्ट्रीज कैडमियम पेंट्स कई बार रिलीज कर देती हैं वाटर बॉडीज़ में, और कई बार जो है कैडमियम लेड में, सॉरी कैडमियम लेदर में ज़्यादा मात्रा में मौजूद होता है, तो ह्यूमन की स्किन के थ्रू भी एब्जॉर्ब हो जाता है। उसके अलावा नेचुरली कैडमियम जो है वाटर में पाया भी जाता है बहुत जगहों पे, इंडिया में भी देखा गया है ऐसा केस, और उससे भी कैडमियम टॉक्सिसिटी होती है। नेक्स्ट आ जाएगा Blue baby syndrome. छोटे बच्चे उसमें नीले पड़ जाते हैं, इसीलिए इसका नाम है Blue baby syndrome. का कैसे होता है? High nitrate contamination in the ground water. अब ग्राउंड वाटर में कैसे ज़्यादा नाइट्रेट पहुंचेगा? नाइट्रेट फर्टिलाइजर्स में पाया जाता है, एग्रीकल्चरल लैंड में हम यूज करते हैं नाइट्रेट फर्टिलाइजर्स का। उसके अलावा कई बार वेस्ट डंप में ऐसी चीज़ें डाल देते हैं जिनमें नाइट्रेट वाली चीज़ें होती हैं, तो उनसे लीच करके, डंप से लीच करके या कहीं बाहर से जो लैंड है, एग्रीकल्चर लैंड जहाँ पे फर्टिलाइज़र पड़े हैं, वहाँ से बह के पानी जो है सीप करके फिर वाटर टेबल में पहुँच जाता है। वाटर टेबल में पहुँच जाता है, ज़्यादा नाइट्रेट हो जाता है, ज़्यादा नाइट्रेट हो जाता है, ह्यूमन इस पानी को निकाल कर पीते हैं तो उनको ये हो जाती है नाइट्रेट कंटामिनेशन। ठीक है, अब ये देखा गया है कि पेस्टिसाइड का ज़्यादा यूज करने से नाइट्रेट कंटामिनेशन बढ़ रहा है। ऐसा कैसे? देखें, जब अंडरग्राउंड वाटर होता है उनमें कुछ माइक्रोब्स पाए जाते हैं जो कि नाइट्रेट जो होता है उसको ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं जो कि ह्यूमन के लिए ज़्यादा खतरनाक ना हो, उसको नाइट्राइट में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसको कई बार तो इवन क्या होता है कि सैलो वाटर है और वाटर लॉक्ड फील्ड वगैरह की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे नाइट्रेट को वो वापस नाइट्रोजन, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन में कन्वर्ट करके environment में वापस छोड़ भी देते हैं। तो इस तरीके से देखा जाए तो जो नाइट्रेट एक्सेस होता है वो माइक्रोब्स जो होते हैं सॉइल के और वाटर के माइक्रोब्स, उसको निपटारा करने में मदद करते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम पेस्टिसाइड और ढेर सारे एंटीबायोटिक्स का यूज कर रहे हैं उसके वजह से क्या हो रहा है कि माइक्रोब्स भी मर जा रहे हैं। अगर वो माइक्रोब्स मर जा रहे हैं तो क्या होगा कि नाइट्रेट को वो एसिमुलेट नहीं करेंगे और नाइट्रेट का अमाउंट बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट आ जाएगा न्यूमोकोनियोसिस। ये क्या होता है? न्यूमोकोनियोसिस एक तरीके से लंग का इन्फ्लेमेशन यानी लंग की स्वेलिंग है जिससे लंग की क्षमता कम हो जाती है। जो कोल माइनर्स होते हैं, कोयले के खदान करने वाले लोग, जब खदान कर रहे होते हैं उस समय कोल की डस्ट जनरेट होती है, उस डस्ट को सूंघते हैं तो वो डस्ट उनके लंग में डिपॉजिट होती है जिससे उनके लंग में स्वेलिंग आ जाती है और लंग जो है धीरे धीरे करके डिग्रेड होने लगता है। नेक्स्ट आ जाएगा एस्बेस्टोसिस। एस्बेस्टोसिस कहाँ से आता है? एस्बेस्टॉस की इंडस्ट्री से आता है। ये लंग की डिजीज़ है। एस्बेस्टस क्या होता है? एक टाइप की कहें तो डस्ट जैसा होता है जिससे फायर प्रूफ वाले इक्विपमेंट्स बनाए जाते हैं, हमारे इलेक्ट्रिक सप्लाई के पाइप्स बनाए जाते हैं, इलेक्ट्रिक सप्लाई के जो स्विच बोर्ड होते हैं वो बनाए जाते हैं, प्लास्टिक्स में ऐड किया जाता है ताकि वो फायर प्रूफ हो सकें। तो ये सारा जो है चीज़ यहाँ पर एस्बेस्टॉस को रखता है। तो जो भी पर्सन एस्बेस्टस के इंडस्ट्री में वर्क कर रहे होते हैं उनको एस्बेस्टॉस इनहेल कर लेते हैं और लंग में इन्फ्लेमेशन हो जाता है। एस्बेस्टोसिस टर्म उनको भी इनके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है अदर लोगों के लिए। जैसे जो लोग रुई की धुनाई का काम करते हैं, आपने देखा होगा कि रुई जो होती है उसको लोग छोटे छोटे फ्लफ़ी पार्ट्स में ब्रेक कर रहे होते हैं, तो रुई की धुनाई उसको बोलते हैं। तो उसमें जो इनहेल करते हैं फाइबर्स, उसके भी सिम्टम एस्बेस्टस जैसे ही, एस्बेस्टोसिस जैसे होते हैं। तो उस फिनोमेना के लिए भी रुई की धुनाई वाले वर्कर्स के लंग के इन्फ्लेमेशन को भी एस्बेस्टोसिस टर्म में कहा जाता है। ये ऑक्यूपेशनल डिजीज़ है, यानी कि एक ऐसी डिजीज़ जो कि वर्क से आती है। नेक्स्ट आ जाएगा ऑक्यूपेशनल डिजीज़ silicosis, यानी जो लोग सिलिका इंडस्ट्री में, बालू की इंडस्ट्री में काम करते हैं, सैंड ब्लास्टिंग साइट्स पे काम करते हैं, उनके साथ ये होता है। उनके लंग्स में सिलिका डिपॉजिट हो जाता है और लंग जो है वो ख़राब होने लगते हैं। नेक्स्ट आ जाएगा इम्फाइजेमा। इसमें क्या होता है कि लंग के सेंसिटिव टिश्यूज, एल्वियोलाई वगैरह जो कि डायरेक्ट ऑक्सीजन एक्सचेंज का काम करते हैं, उनका ब्रेक डाउन होने लगता है। इम्फाइजेमा एयर पोल्यूशन से भी होता है और स्मोकिंग ऑफ द सिगरेट से भी होता है। ठीक है, अगर ये डिजीज जो है वो हो जाए तो यूजुअली देखा गया है कि इम्फाइजेमा जिनको हो जाता है वो धीरे धीरे क्या होता है कि उनके लंग के सेल्स में म्यूटेशन हो जाता है और उनको लंग कैंसर की भी संभावना बढ़ जाती है, पहला। और दूसरा ये कि लंग के टिश्यू ही सिर्फ डैमेज नहीं होते हैं, लंग की फ्लेक्सिबिलिटी भी कम हो जाती है। ऐसे लोग काफ़ी गहरी सांस नहीं ले पाते हैं, तो lung can not expand and contract properly, ये भी हो जाता है। नेक्स्ट आ जाएगा सिक बिल्डिंग सिंड्रोम। जिस बिल्डिंग में हम रहते हैं उसमें डिफरेंट टाइप के बिल्डिंग मटेरियल इस्तेमाल होते हैं, पेंट, वार्निश, सीमेंट, प्लास्टर्स वगैरह। ये सारे मटेरियल जो हैं धीरे धीरे करके ख़राब होते हैं और वो डस्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं और वो डस्ट हम इनहेल करते हैं। ये हमारे लिए बायो हजार्ड का काम करते हैं। उसके अलावा हम अपने बिल्डिंग में डिफरेंट टाइप के वेंटिलेशन सिस्टम, डिफरेंट टाइप के हीटिंग और कूलिंग इक्विपमेंट, एयर कंडीशनिंग का या कंबाइन जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम होता है जो बड़े बिल्डिंग्स में होता है, जो एक जगह पे हीटिंग या कूलिंग करता है और हवा को हर जगह डिस्ट्रीब्यूट करता है, जिसको कहते हैं H VAC system, heating ventilation and air conditioning system. इनमें अगर फंगस ग्रो कर जाए, कोई कंटामिनेंट आ जाए, तो फिर क्या होगी, इंडोर क्वालिटी जो है प्रभावित हो जाएगी और वो अगर एयर इंसान सूंघेगा तो उसको नुकसान हो जाएगा। इसके अलावा बिल्डिंग जो है गैसिंग करती है, यानी कि पेंट लगे हैं बिल्डिंग पे और पेंट जो है ज़्यादा ड्राई environment है तो ड्राई environment हो जाएगा, तो पेंट से वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड से रिलीज होने लगेंगे। ये कंपाउंड जो है इंसान इनहेल करेगा, नुकसान हो जाएगा। उसी तरीके से मोल्ड्स यानी फंगस जो है नमी लगी दीवारों पे ग्रो करती है, उनके फंगस के स्पोर्स को इंसान सूंघता है तो उसको नुकसान हो जाता है। इसके अलावा इंडोर बहुत बार ओजोन जनरेट होती है। Ozone heating and cooling equipment में, प्रिंटर्स में, फोटोकॉपी मशीन्स में जनरेट होती है और जिसको इनहेल करता है इंसान तो उसको कई टाइप की दिक्कतें होती हैं।
उसके अलावा बहुत से इंडस्ट्रियल केमिकल भी ह्यूमन यूज करता है, अमोनिया, ब्लीच या बहुत से भी जो कि इंसान को नुकसान करते हैं। बहुत से मिसलेनियस टॉपिक्स भी दिए हुए हैं यहाँ पे। सबसे पहले आ जाएगा CHIPKO MOVEMENT। CHIPKO MOVEMENT जो है इंडिया की बहुत ही फेमस मूवमेंट है। सबसे पहले ये देखी गई थी 1730 में खेजरली विलेज जो कि जोधपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, वहाँ पर वहाँ पर बिश्नोई समाज के लोग रहते हैं और इनके एक लीडर थी अमृता देवी। वहाँ पे क्या हुआ कि उनके एक पवित्र ट्रीज पाए जाते हैं जिनकी वो लोग पूजा पूजा करते हैं, जो कि हैं केजरी ट्रीज। अब इस ट्री को काटने आए कुछ कॉन्ट्रैक्टर्स, ठीक है, वहाँ के लोकल रूलर थे, उन्होंने कहा कि उस ट्री को काट दिया जाए। तो अमृता देवी अपने बिश्नोई समाज के लोगों को लेकर गई और उन्होंने ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए पेड़ों को हक कर लिया, गले लगा दिया ताकि उनको काटा ना जा सके। तो वहीं से ये चिपको आंदोलन की शुरुआत हो जाती है। चिपको आंदोलन जो है वो समय समय पर उभर के आता है। बहुत बड़ा केस आया था नाइनटीन सेवेंटीज में, जहाँ पे गढ़वाल हिमालय जहाँ उत्तराखंड में लोगों ने कॉन्ट्रैक्टर्स में ने पेड़ काटने की बहुत कोशिश की थी और वहाँ पे क्या हुआ था कि हेमलावत सॉरी हेमवाल घाटी अब चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड में रेनी विलेज में 1974 में मजदूर किसान महिलाओं ने पेड़ों की रक्षा के लिए हगिंग की थी और वहाँ पे फेमस चिपको आंदोलन हुआ था। ये धीरे धीरे ये एटीज में विंध्याज और वेस्टर्न घाट में भी पहुँच गया और समय समय पर चिपको आंदोलन के कई केसेस जाते रहते हैं। नेक्स्ट आ जाएगा APPIKO MOVEMENT। कर्नाटका में चिपको को हगिंग को अपिको कहते हैं, तो वही चीज़ है, लेकिन उनकी कर्नाटका में लैंग्वेज बस चेंज हो गई है, चिपको से ही इंस्पायर्ड है। 1983 में क्या हुआ था, मेन वीमेन चिल्ड्रेन कहाँ के आप सलकनी जो कि कलासे फॉरेस्ट में आता है, उन्होंने पेड़ों की रक्षा के लिए पेड़ों को गले लगा लिया था। नेक्स्ट आ जाएगा international standards and environment, ISO 14000। ये एक स्टैंडर्ड है जो कि बी आई एस देती है, ब्यूरो ऑफ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, ठीक है, या ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो भी रेलेवेंट है उसके लिए। ये कोई भी इंडस्ट्री जो कि किसी भी मैन्युफैक्-, प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के दौरान एयर, वाटर और लैंड को प्रभावित नहीं करती है बहुत ज़्यादा, तो उससे प्रोसेस को हम क्या कर देते हैं, ISO 14000 सर्टिफिकेट दे देते हैं। इसी तरीके से ये कहाँ से आता है, जैसे ISO 9000 आपने सर्टिफिकेशन देखा होगा डिफरेंट प्रोडक्ट्स के प्रोडक्ट के पैकेजिंग पे लिखा होता है, क्योंकि वो प्रोडक्ट जो हैं जब जनरेट हो रहे थे उनके प्रोडक्शन प्रोसेस के दौरान क्या होता था, बहुत ज़्यादा रॉन्ग प्रैक्टिसेज, बहुत ज़्यादा अनकंजर्वेशनल प्रैक्टिसेज, अनसस्टेनेबल प्रैक्टिसेज जो हैं नहीं की गई थी। यानी गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेज जब की जाएंगी तो ऐसे प्रैक्टिसेज को ISO 9000 सर्टिफिकेट मिलता है। ऐसे ही गुड environment प्रैक्टिसेज अगर की जाएंगी तो उनको ISO 14000 सर्टिफिकेट मिलता है। ये दोनों ही चीज़ जो है फाइनल प्रोडक्ट के लिए नहीं, बशर्ते प्रोडक्ट बनाने के प्रोसेस के लिए दी जाती है। How a product is produced, इसके लिए दी जाती है, rather than to the product itself. ठीक है। हम्म, और अब है कि certification is performed by third party organisation rather than being awarded by ISO directly. Next आ जाएगा ISO 19011। क्या होता है इसमें कि अगर कोई इंडस्ट्री है जो कि कंप्लायंट है ISO 9000 और आईएसओ, ISO 14000 दोनों के लिए कंप्लायंट है, तो उसको 19011 मिला के दे दिया जाता है। ये सारे जो बाकी के डिटेल्स हैं वो तो इम्पोर्टेंट नहीं है। अब आ जाएगा national waste land development board, ministry of environment and forest के अंदर में इनिशियली में आता था, 1985 में इसको स्थापित किया गया था। 1992 में ये बोर्ड ट्रांसफ़र कर दिया गया था मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट में। इनका उद्देश्य है कि वेस्ट लैंड में क्या करें कि इंक्रीज करना ट्री एंड ग्रीन कवर को, साथ ही साथ अच्छे लैंड को वेस्ट लैंड में कन्वर्ट होने से रोकना, साथ ही साथ management and development of waste land in the country भी करना। नेक्स्ट आ जाएगा बायो एसे। बायो एसे क्या होता है? बायोलॉजिकल सिस्टम में किसी भी केमिकल, फिजिकल या कोई अन्य टाइप के बायोलॉजिकल फैक्टर्स का भी क्या इफेक्ट होता है, इसको जानने के लिए जो एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं उसको कहा जाता है बायो एसे। ये एग्जाम्पल से देखते हैं। मान लीजिए, मान लीजिए क्या है कि एक टेस्ट ट्यूब है जिसमें हमने एक ये पेस्टिसाइड है इसकी, इसको डाल रखा है। इसमें टेस्ट ट्यूब में हम क्या करें फिर कि एक छोटी सी ये फ़िश डाल दें, ठीक है, और ऐसी ही एक फ़िश जो है क्लीन वाटर में अगर हम डाल दें। अब चेक करें, क्लीन वाटर जो है उसमें फ़िश अच्छे से रह रही है, उसको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इस पेस्टिसाइड वाले में या तो फ़िश मर सकती है, या हो सकता है कि फ़िश जो है उसकी मूवमेंट स्लो हो जाए, या हो सकता है फ़िश जो है बहुत रैंडम बिहेव करने लगे, वो दिखाए कि फ़िश बहुत स्ट्रेस में है। तो ये जो इफ़ेक्ट है पेस्टिसाइड का हम फिश पे, लिविंग ऑर्गेनिज्म पे चेक कर रहे हैं, तो वो हो जाएगा, इस एक्सपेरिमेंट को हम कहेंगे बायो एसे। इसी तरीके से बायो से फिजिकल चीज़ों का भी किया जा सकता है। जैसे यहाँ पे हम फ्रेश वाटर में ऐसे रख रहे हैं, लेकिन यहाँ भी फ्रेश वाटर है, लेकिन फ्रेश वाटर का हम टेम्परेचर बढ़ा दें तो फिश का जो बिहेवियर चेक होगा वो भी हो जाएगा बायो एसे। बायो एसे हम करते हैं किसी भी केमिकल का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा ह्यूमंस पे, अन्य लिविंग ऑर्गेनिज्म पे और environment पे, ecosystem पे, ये चेक करने के लिए, ठीक है। और ख़ास तौर पे फिश और इंसेक्ट्स का इस्तेमाल किया जाता है बायो ऐसे एक्सपेरिमेंट्स में। बायो ऐसे एक्सपेरिमेंट का एक प्रमुख उद्देश्य ये भी है कि चेक करना कि मैक्सिमम एक्सेप्टेबल टॉक्सिकेंट कंसंट्रेशन क्या हो सकता है। तो जो मान लीजिए वाटर में, ड्रिंकिंग वाटर में कितना आर्सेनिक अलाउड है, ड्रिंकिंग वाटर में कितना फ्लोराइड अलाउड है, ये सब भी ऐसे ही चेक किए गए होंगे। इसमें क्या देखा जाता है, ऑर्गेनिज्म का मोर मोर्टेलिटी, मृत्यु दर, बिहेवियर चेंज या अदर सिग्नल ऑफ डिस्ट्रेस, बहुत फास्ट मूवमेंट हो रही है, बहुत ज़्यादा नेचुरली उसका मोशन स्लो हो गया है, नीचे बैठ जा रही है फिश, ये सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। नेक्स्ट आ जाएगा Flagship species. किसी भी ecosystem को, किसी बड़े फॉरेस्ट को, किसी बायोस्फीयर को हमें कंजर्व करना है तो ओवरऑल कई बार क्या किया जाता है कि वहाँ पे एक ऐसी स्पीसीज को ढूंढा जाता है जो कि लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, उसका कोई कल्चरल, कोई इम्पैक्ट, कोई सिग्निफिकेंस होता है। जैसे हमारे यहाँ बंगाल टाइगर का सिग्निफिकेंस है, उसी हिसाब से एलिफेंट्स का सिग्निफिकेंस है। अगर हम जिन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं वहाँ पे उनकी Flagship species को हम घोषित कर दें कि वहाँ टाइगर इस इलाके में पाए जाते हैं और टाइगर को कंजर्व करना है तो इस फॉरेस्ट को कंजर्व करना होगा, तो इस तरीके से वो वहाँ की Flagship species बन जाती हैं। ऐसी स्पीसीज को सेलेक्ट किया जाता है उनके वल्नरेबिलिटी के लिए, उनके अट्रैक्टिवनेस के लिए और डिस्टिंक्टिवनेस के लिए, ख़ास तौर पे पहचानी जा सके। जैसे हाथी है वो ख़ास तौर पे पहचानी जा सकती है, यही हाथी है, ना कि दस टाइप के हिरन पाए जाते हैं उनमें से किसी एक को सेलेक्ट कर लिया, ऐसा नहीं, एक बहुत डिस्टिंक्ट स्पीसीज ही छांटी जाती हैं। इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं Indian tiger, leatherback sea turtles, उसके अलावा बाहर के एग्जाम्पल हैं जैसे ओरंगुटैन होते हैं, mountain gorilla, giant panda, African elephant, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट आ जाएगा Keystone species. Keystone species क्या होती हैं? ये ऐसी स्पीसीज होती हैं जो खुद काफ़ी कम संख्या में पाई जाती हैं, लेकिन उस ecosystem में बाकी सारे ऑर्गेनिज्म को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं। अगर इनकी अमाउंट में, इनके पॉपुलेशन में कमी हो जाए या बहुत ज़्यादा वृद्धि हो जाए तो उससे ecosystem में बहुत भयावह बदलाव देखे जाते हैं। तो ऐसी स्पीसीज को हम कहते हैं Keystone species, ठीक है। अब ये स्पीसीज के बहुत से एग्जाम्पल हो सकते हैं, इसको हम स्टेप बाय स्टेप में समझते हैं। मान लीजिए ये फॉरेस्ट है, पूरा फॉरेस्ट में अगर हज़ार हिरन्स हैं और हज़ार हिरन पे पाए जाते हैं टेन लायंस, जिससे पूरा सिस्टम जो है वेल बैलेंस्ड रहता है। लायन की और डियर की पॉपुलेशन जो है मेंटेन रहती है। ऐसे ही अगर लायन की पॉपुलेशन जो है कम हो जाए, सीधे ये घट के दो हो जाए, तो क्या होगा, इनिशियल में डियर का अमाउंट बढ़ जाएगा, फिर डियर जो है ढेर सारे पेड़ों को चर लेंगे, घासों को चर लेंगे, ग्रीनरी ख़त्म हो जाएगी और ओवरऑल ecosystem जो है डिस्टर्ब हो जाएगा। तो देखिए दस ही लायन पाए जा रहे हैं, लेकिन उनके वजह से पूरा ecosystem यहाँ पर बैलेंस है। उसी तरीके से देखिए यहाँ पर है, यहाँ पे ढेर सारे ट्रीज पाए जा रहे हैं और ढेर सारे प्लांट्स पाए जा रहे हैं। अब इन सारे प्लांट और ट्रीज को अपना प्रजनन करने के लिए पॉलिनेशन फिनोमेना करना होता है। पॉलिनेशन के लिए पॉलिनेटर्स चाहिए होते हैं। पॉलिनेटर्स में कुछ इंसेक्ट्स भी हो सकते हैं जैसे बीज, उसके अलावा बहुत सी बर्ड्स भी होती हैं, उसके अलावा पॉलिनेटर्स में कई बार बैट्स भी होती हैं। तो ये सारे जो बीज, बर्ड्स एंड बैट्स हैं, ये सारे पॉलिनेटर्स जो हैं कम ही संख्या में भले पाए जाते हैं, लेकिन ये हजारों लाखों पेड़ों के पॉपुलेशन को डिटरमाइन करते हैं। अगर बीज की पॉपुलेशन आधा हो जाएगी तो यहाँ पे दस हज़ार अगर पेड़ हैं तो उनकी संख्या भी ड्रामेटिकली बहुत कम हो जाएगी। तो भले बीज की संख्या बहुत कम है लेकिन वो बहुत बड़े ecosystem को संभाल रही हैं। तो ऐसी स्पीसीज को हम कहते हैं Keystone species. सारे टॉप प्रेडेटर्स इसमें आते हैं, लायन, टाइगर, क्रोकोडाइल, एलिफेंट आते हैं। इसके अलावा जो भी पॉलिनेटर्स होते हैं जैसे बैट्स, वो भी आते हैं। और अगर हमें किसी ecosystem को सही से प्रिजर्व करना है तो हमें स्पेशल अटेंशन देना होगा Keystone species को। नेक्स्ट आ जाएगा इंडिकेटर स्पीसीज। इंडिकेटर का मतलब वो इंडिकेट करते हैं, इशारा करते हैं किसी खास चीज़ की ओर। तो इंडिकेटर स्पीसीज वो होते हैं जो कि आमतौर पे पॉल्यूशन की ओर इशारा करते हैं। देखते हैं इसका क्या मतलब है। ये अगर environment है और यहाँ पे अभी तक एयर जो है वो क्लीन है और ये पेड़ है, पेड़ पे लाइकन ग्रो होता है, हम ये जानते हैं। लाइकन जो है एल्गी और फंजाई का सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। अब environment में सल्फर डाइऑक्साइड जो है कोल बर्निंग से बढ़ते जा रहा है, तो लाइकन जो है काफ़ी ससेप्टिबल होते हैं सल्फर डाइऑक्साइड पोल्यूशन के लिए। तो जैसे ही अमाउंट बढ़ेगा तुरंत लाइकन की संख्या कम हो जाएगी। तो अगर लाइकन की संख्या आश्चर्यजनक रूप से कम हो जाएगी तो साइंटिस्ट कहेंगे यस, सल्फर डाइऑक्साइड का अमाउंट बढ़ गया है। इसी तरीके से ये दूसरा सिस्टम है। दूसरे सिस्टम में क्या है कि देखिए ये पूरा एक वाटर बॉडी है। वाटर बॉडी में बाहर से कोई एंटीबायोटिक डाल रहे हैं, ये इंडस्ट्री वाले पेनिसिलिन डाल रहे हैं। अब पेनिसिलिन से बाकी सारे माइक्रोब जो हैं मर जा रहे हैं, लेकिन एक खास टाइप के बैक्टीरिया जो हैं वो बचे रह जा रहे हैं। अब ये खास टाइप के बैक्टीरिया जो हैं वो क्या है, पेनिसिलिन रेजिस्टेंट बैक्टीरिया है।
तो साइंटिस्ट लोग अगर इसका सैंपल लेंगे और उन्हें पेनिसिलिन रेजिस्टेंट बैक्टीरिया मिल गए तो उन्होंने कहा कि हाँ यानी यहाँ पे पेनिसिलिन का कंटामिनेशन है। तो इस तरीके से हमने देखा यहाँ पे क्या हो रहा है, ये वाली जो स्पीसीज है वो नष्ट हो जा रही है और ये वाली स्पीसीज जो है उसका अमाउंट बढ़ जा रहा है। तो प्रेजेंस और एब्सेंस दोनों जो हैं ऐसी स्पीसीज की कंटामिनेशन को, पोल्यूशन को बताती हैं। ठीक है, disease, outbreak, pollution, species competition और क्लाइमेट चेंज, इन सारे चीज़ों को इंडिकेटर स्पीसीज बता सकती हैं, सिर्फ पोल्यूशन को ही नहीं। ठीक है, बहुत सी स्पीसीज होती हैं जो कि हाई टेम्परेचर पे अचानक से ग्रो करने लगती हैं। इसी तरीके से पोल्यूशन वाला मैंने आपको बता दिया, डिजीज़ आउटब्रेक भी हो सकता है कि मान लीजिए आ, कोई बीमारी फैल गई और सारे प्लांट जो है नष्ट हो गए सिवाय एक प्लांट के, वो प्लांट माना जाता है कि उस टाइप की डिजीज़ के लिए रेजिस्टेंट है, तो कह देंगे कि हाँ वही वाली डिजीज़ होगी। ठीक है, ये हो गया यहाँ पर। और अर्ली वार्निंग सिस्टम्स होते हैं, इनमें बहुत से एग्जांपल्स हो सकते हैं, बहुत से एम्फीबियंस होते हैं जो कि केमिकल्स के इंडिकेटर्स होते हैं, ग्लोबल वार्मिंग और एयर पोल्यूशन के भी इंडिकेटर्स होते हैं, लाइकेन एयर क्वालिटी के इंडिकेटर होते हैं, खासकर सल्फर डाइऑक्साइड के लिए इंडिकेटर होते हैं। नेक्स्ट आ जाएगी फाउंडेशन स्पीसीज। ये क्या होते हैं, यूजुअली डोमिनेंट प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं, लेकिन ये यहाँ पर अगर आप ब्रॉड डेफिनेशन में देखें तो प्राइमरी प्रोड्यूसर यानी प्लांट्स, लेकिन नहीं, प्लांट के अलावा भी अदर स्पीसीज भी हो सकते हैं, बहुत बार बहुत से इन्वर्टिब्रेट्स भी होते हैं, लेकिन फिर भी मोस्टली जो है प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं। ऐसे प्राइमरी प्रोड्यूसर्स या कुछ कई बार इन्वर्टिब्रेट्स जो कि बहुत ज़्यादा बड़े मात्रा में पाए जाते हैं किसी ecosystem में और बहुत ज़्यादा वहाँ के ecosystem को इन्फ्लुएंस करते हैं। जैसे सुंदरबन डेल्टा में या बे ऑफ बंगाल में सुंदरी ट्रीज का, सुनरेशिया प्लांट का पाए जाना, वहाँ का वो वहाँ की फाउंडेशन स्पीसीज कहलाएगी। उसी तरीके से डीप ओशियंस में जो पाए जाते हैं बहुत सी सी ग्रासेज पाई जाती हैं, सी केल्प्स पाए जाते हैं, केल्प एक टाइप के लार्ज एल्गी होते हैं। उसके अलावा कोरल रीफ में कोरल बड़े मात्रा में पाए जाते हैं, वो वहाँ की फाउंडेशन स्पीसीज पाई जा होती हैं। तो आप अगर इसको Keystone species से कंपेयर करें तो देखेंगे Keystone species का क्या होता है, Keystone species का नंबर जो है काफ़ी कम होता है, लेकिन फाउंडेशन स्पीसीज का नंबर काफ़ी ज़्यादा होता है। ये एक मेजर डिफरेंस है, अबंडेंस और इन्फ्लुएंस काफ़ी यहाँ ज़्यादा होता है। नेक्स्ट आ जाएगा करिज्मेटिक मेगाफाना। मेगाफाना में मेगा का मतलब बड़े साइज का, फाना का मतलब एनिमल, एक ऐसा लार्ज एनिमल जिसकी वाइड स्प्रेड पॉपुलर अपील हो इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन के लिए। ठीक है, अब आप ये सवाल का जवाब दीजिए, कोई भी एक ऐसा फॉरेस्ट या ecosystem बचाया जा रहा हो किसी इंसेक्ट के लिए, कोई नहीं है हमारे इंडिया में खासकर, पर बहुत से ecosystem इंडिया में बचाए जा रहे हैं टाइगर के लिए, ब्लू व्हेल बजाय ब्लू व्हेल की वजह से इंडियन ओशन संरक्षण में है। तो आमतौर पे हम क्या करते हैं, बड़े स्पीसीज जो आदमी इंसान देख सके और उसके महत्व को समझ सके आम इंसान, ऐसी स्पीसीज को लिया जाता है कंजर्वेशन के लिए। तो इनको ही हम कहते हैं करिज्मेटिक मेगाफाना। ये एक जनरल टर्म है और इसका इसे साइंस से बहुत ही डायरेक्ट लेना देना नहीं है। नेक्स्ट आ जाएगा अम्ब्रेला स्पीसीज। ये एक टाइप की वाइड रेंजिंग स्पीसीज होती हैं जिनको, जिनका क्या होता है कि ऐसे स्पीसीज का निर्वाह बहुत से स्पीसीज के ऊपर होता है। यानी कि अगर ये एक अम्ब्रेला स्पीसीज है, इसको अगर ज़िंदा रहना है तो इनको करीब 20-30 अन्य स्पीसीज से सहारा लेना पड़ता है। ठीक है, अगर क्या हम करें wide ranging species whose requirements include those of many other species. और अगर हम क्या चाहते हैं प्रोटेक्शन करना है अम्ब्रेला स्पीसीज का, तो अगर हम अम्ब्रेला स्पीसीज का प्रोटेक्शन करें तो हमें अदर स्पीसीज का प्रोटेक्शन करना होगा। ये अम्ब्रेला स्पीसीज का अगर आप देखें सिस्टमेटिक तरीके से कंजर्वेशनिस्ट टर्म में, तो इंडिया में अम्ब्रेला स्पीसीज का बहुत रेयर इस्तेमाल किया जाता है। आप एग्जाम्पल से अगर समझें तो ये इस तरीके से हो सकती है कि कोई मान लीजिए लायन ही है, मैं ये सही एग्जाम्पल नहीं है, लेकिन लायन है, ये बहुत टाइप के अगर हिरन्स को खाता है, बहुत टाइप के अदर एनिमल्स को भी खाता है, तो वो सारे एनिमल्स पे डिपेंडेंट है। कई टाइप के पेड़ की छाँव में रहता है तो वो सारे ट्रीज पे भी डिपेंडेंट है। इनमें से कोई भी अगर एक ख़त्म हो गया तो लायन के कंजर्वेशन में नुकसान हो सकता है। क्योंकि इंडिया के स्पेसिफिक इसका कोई एग्जांपल है नहीं, तो हम इसके एग्जांपल्स को बहुत डिटेल में नहीं देखेंगे। तो इस तरीके से ये चैप्टर यहीं ख़त्म हो जाता है। अब आप आगे देखिए कि नेक्स्ट आ जाता है ग्लॉसरी। ग्लॉसरी में आप देखें जितने भी टर्म हैं वो टर्म मोर और लेस मैंने आपको डिटेल में बता दिए हैं। अगर मैं अगर एक एक टर्म को अलग से बताऊंगा तो उसकी वो डेप्थ ख़त्म हो जाएगी, जो कि हमने चैप्टर्स में देखा है। चैप्टर में हमने बहुत ही कॉन्टेक्स्ट में एक एक टर्म को बहुत डिटेल में देखा है। हम ये अगर UPSC का पैटर्न देखें तो UPSC इस टाइप के टर्म्स को डायरेक्टली नहीं पूछता है, उनके पीछे के बहुत बड़े कॉन्सेप्ट को पूछता है। तो इस तरीके से अलग से इस ग्लॉसरी टर्म्स को समझने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको अगर रिवाइज करना हो तो सारे वीडियोज़ को आप रिवाइज करें, वहाँ आपको ये सारे टर्म मिल जाएंगे। अगर आप अपेंडिक्स में देखें तो जो भी साइट्स वगैरह हैं, टाइगर रिजर्व वगैरह, तो इनमें मोर और लेस जो है मैंने कवर कर दिया है। अगर कोई साइट जो है कौन सी पढ़नी चाहिए, क्या आपको ये पूरी टेबल याद कर लेनी चाहिए, क्या आपको सारे टाइगर रिजर्व याद होने चाहिए, क्या आपको सारे एलिफेंट रिजर्व याद होने चाहिए? नहीं याद होने चाहिए। एक्चुअल में आप याद करेंगे भी ज़्यादा तो आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकती है। आप क्या करें, करंट अफेयर पढ़ें। करंट अफेयर में जब भी किसी भी रिजर्व का, कोई भी कंजर्वेशन रिजर्व, बायोस्फीयर रिजर्व, कोई भी इस टाइप के नेशनल पार्क वगैरह का जिक्र आता है तो आप उस जिक्र को पढ़ें। उसी टाइप के पिछले दो साल के, इस साल का अगर आप दे रहे हैं प्रीलिम तो आपको पिछले दो साल के करंट अफेयर से जो भी कंजर्वेशन एफर्ट्स में नाम आए हैं लोकेशंस के, उनके नाम पता होना चाहिए। और कंजर्वेशन एफर्ट को अगर आप इन टेबल से देखें तो इन टेबल में जो है बहुत ही सतही इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। UPSC वाले कई बार क्या करते हैं कि नेशनल पार्क फॉर एग्जांपल, अगर नेशनल पार्क के बारे में उनको पूछना है तो उसकी जियोग्राफी से काफ़ी सवाल पूछते हैं, जो कि आपको इन टेबल से उतना नहीं मिलेगा। बहुत सी हिल्स रिवर्स के इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से नहीं मिलेंगे। साथ ही साथ कुछ कुछ खास टाइप की स्पीसीज वहाँ पर पाई जाती हैं जिनके वजह से मेनली वो न्यूज में रहता है। बहुत बार क्या होता है, कुछ प्रोजेक्ट्स वहाँ पर चलाए जाने वाले रहते हैं जिनकी वजह से कंट्रोवर्सीज हो गई रहती हैं, इसलिए वो न्यूज में रहता है। तो सारे कॉन्टेक्स्ट आपको पता होने चाहिए, जो कि यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। और ये सारी आपको टेबल याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, जो भी करंट अफेयर में आए वो आप याद कर लें। तो इस तरीके से ये बुक जो है ख़त्म हो जाती है। मैंने आपसे कहा था कि प्रीलिम के पहले ख़त्म हो जाएगी, अरे प्रीलिम के पहले ये बुक ख़त्म हो गई है। और अभी जो है ये बुक भले ख़त्म हो गई है लेकिन environment अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस सीरीज़ में बने रहे। आपके सारे कमेंट्स, लाइक्स का, व्यूज़ का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.